नंबर नाइन में क्या देखा? Name A B C D E and F in the following diagram showing changes in state. तो ए में क्या है? सॉलिड टू लिक्विड चेंज हो रहा है। सॉलिड टू लिक्विड चेंज को हम क्या बोलते हैं? सॉलिड टू लिक्विड चेंज को हम बोलते हैं फ्यूज़न या मेल्टिंग। क्या बोलते हैं? फ्यूज़न और मेल्टिंग भी बोल सकते हैं। ठीक है, दोनों में से एक कुछ भी बोल सकते हैं। मेल्टिंग माने पिघलना होता है, फ्यूज़न का भी काम वही होता है सॉलिड टू लिक्विड में। बी पार्ट में क्या हो रहा है हमारा? लिक्विड टू गैस में चेंज हो रहा है। किसमें हो रहा है? लिक्विड टू गैस। इसका मतलब क्या हो रहा है वहाँ पे? लिक्विड टू गैस में इवापोरेशन हो रहा है। क्या हो रहा है हमारा? इवापोरेशन हो रहा है। लिक्विड टू गैस में क्या हो रहा है? इवापोरेशन, या हम इसको बॉइलिंग भी कह सकते हैं। क्या हो रहा है हमारा? बॉइलिंग हो रहा है। सी हमारा क्या है? सी हमारा है gas to liquid. Gas to liquid में क्या होता है हमारा? कंडेंसेशन होता है। तो यहाँ पे क्या लिखते हैं हम? कंडेंसेशन। कंडेंसेशन में क्या होता है, जैसे कि हम पानी उबालते हैं और जब उसमें थाली जाती थी तो ऊपर पानी हो जाता था, तो वो हमारा कंडेंसेशन प्रोसेस में आता है। फिर हमें यहाँ पे क्या देखा है डी पार्ट में liquid to solid. Liquid to solid में क्या होगा? सॉलिडिफिकेशन। क्या आएगा हमारा? सॉलिडिफिकेशन। सॉलिडिफिकेशन या फ्रीजिंग भी कह सकते हैं। जैसे कि हम बर्फ़ को क्या करते थे, ओ पानी को बर्फ़ में चेंज करते थे, तो वहाँ पे फ्रीजिंग भी हो गया और सॉलिडिफिकेशन भी कह सकते थे। अब हमारा आएगा फिफ्थ। फिफ्थ क्या था? A B C D E. E point था हमारा फिफ्थ पॉइंट। ई में क्या हो रहा है हमारा? सॉलिड टू गैस हो रहा है। सॉलिड टू गैस को हम क्या बोलते थे? सब्लिमेशन बोलते थे। सब्लिमेशन। सॉलिड टू गैस में क्या हो रहा है? सब्लिमेशन। जैसे नेफ्थलीन बॉल थी, वहाँ पे क्या होता था? सॉलिड में होती थी, फिर वो कुछ दिनों बाद गैस में उड़ जाती थी और वहाँ पे कुछ भी नहीं बचता था। और gas to gas to solid भी हमारा क्या होगा? सब्लिमेशन भी होगा। गैस टू सॉलिड भी हमारा क्या होगा? सब्लिमेशन होगा। ठीक है, होप आपको ये समझ में आया होगा पूरा। अब हम बढ़ते हैं, ये तो चैप्टर खत्म हो गया है, अब हम बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। ठीक है।